दोस्तों गुजरात के पिछले बार के एलेक्शन रिजल्स की अगर बात की जाए तो भारती जनता पार्टी को 99 सीट्स मिले थे और कांग्रेस पार्टी को 80 सीट्स मिले थे यानि इन दोनों के बीच में सिर्फ 19 सीट्स का फासला है इसलिए अब कांग्रेस पार्टी के फैंस ये उमीद लगा रहे हैं कि शायद इस बार कांग्रेस पार्टी उन 19 सीटों के फर्क को भर पाएगी और कांग्रेस पार्टी शायद इस बार गुजरात में इलेक्शन जीत पाएगी वो इसलिए उमीद लगा रहे हैं क्योंकि भारती जंता पार्टी भी इधर महंगाई को रोकने में पूरी तरह से फेल हो चुकी है और इधर राहुल गांधी भी भारत जोडो यात्रा में काफी सबल हुए है जिसकी वज़ा से वो लोग उमीद कर रहे हैं कि शायद कांग्रे कांग्रेस पार्टी का मुझे लगता है कहीं से भी चांस नहीं है गुजरात के एलेक्शन को जीतने का क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मीडिया जो है वो कांग्रेस पार्टी को रेस में रखेगी ही नहीं मीडिया जो एलेक्शन करवाएगी वो बीजेपी और अमयम के बीच म एलेक्शन करवाएगी यानि मीडिया बीजेपी का सिर्फ वो भाशन दिखाएगी जिसमें बीजेपी वाले कह रहे हो कि मतुरा का मंदिर जो है वो वहीं बनेगा और अमयम पार्टी के वो भाशन दिखाएगी जिसमें वो कह रहे हो कि ग्यानवापी मस्जिद वहीं पे थी वहीं पे है और वहीं पे रहेगी तो ये दोनों ही भाशन मीडिया दिखाएगा और इन दोनों के बीच में ही मीडिया एलेक्शन करवाएगा जिसके बाद होगा ये कि गुजरात के अंदर 9% जो मुसल्मान भाईयों के वोट्स है वो M.M. की तरफ अट्रैक्ट होंगे और मे मीडिया रेस में ही नहीं रखेगी मीडिया सिर्फ BJP और M.M. का ही एलेक्शन करवाएगी जिसकी वज़ा से BJP एलेक्शन जीतने वाली है लेकिन यहाँ पर एक बात और भी सोचने की है कि आमादमी पार्टी जो पहली बार यहाँ पर जो जोर दे रही है गुजरात में उन आमादमी पार्टी यहाँ पर आए ग्राउंड लेवल पर वो वर्क करे अगर उनका वर्क अच्छा दिखे तो ही उन्हें अगले एलेक्शन में जीता सकेगी हो सकता है इस बार उन्हें वोट ना मिले और अगले एलेक्शन में उन्हें जीता दे या फिर हो सकता है जनता ड prediction नहीं किया जा सकता तो गुजरात का जो election result है वह या भारती जणता पार्टी जीतने वाली है या फिर अगर जनता मन बना ले तो शायद आम आद्मी पार्टी भी क fen टकर दे सकती है लेकिन congres सपा्टी का फिल्हाल कि फिल्हाल गुजरात में कोई चांस नहीं है तैंक यू सो मच गाइज गर्मी में आप मेरी बात सुनने आए इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं आपका